करने वाले हैं वो सम ऑफ फैक्टर। क्या डिस्कस करने वाले हैं? Sum of factor. Sum of factor की अगर हम बात करें तो सम ऑफ फैक्टर एक अच्छा कॉन्सेप्ट है और इस पर बेस्ड क्वेश्चन आपके बनते ही बनते हैं। और ये जो सम ऑफ फैक्टर्स की बात करें ये उन्हीं से बनेगा जिन्होंने स्टार्टिंग से क्लास देखी है, क्योंकि सबसे पहले आपको बिल्कुल स्टार्टिंग से देखना है। जो भी आज पहली बार क्लास देख रहा है तो सबसे पहले मेरे आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप पहले पुरानी क्लास देखें, उसके बाद ही आज की क्लास देखें, क्योंकि लेवल बाय लेवल धीरे धीरे कॉन्सेप्ट बढ़ रहा है और उस पर जो क्वेश्चन बन रहे हैं, जिनको स्टार्टिंग की नॉलेज होगी उनके लिए बहुत ज़्यादा आसान होगा आज की क्लासेस समझना। ठीक है, ठीक। तो अगर जो भी आज नई पहली बार आया है तो उनको वही करना है कि पहले आपको पुरानी क्लासेस देखनी है, उसके बाद ही आपको आज की क्लासेस कंटिन्यू करनी है। चलिए भाई, तो आज हम स्टार्ट करते हैं सम ऑफ फैक्टर। तो सम ऑफ फैक्टर की बात करेंगे तो सम ऑफ फैक्टर सबसे पहले आपको क्या करना है, तो पहले आपको इसका निकालना है, प्राइम फैक्टराइजेशन करनी है। क्या करनी है? प्राइम फैक्टराइजेशन करनी है। ठीक है, जैसे तो आज कॉन्सेप्ट लेक्चर फाइव है, तो सबसे पहले हम देखते हैं प्राइम फैक्टराइजेशन। मैंने लास्ट क्लास में भी बताया था और उसके पहले वाली क्लास में भी बताया था। ठीक, प्राइम फैक्टराइजेशन कैसे करना है, इसको डिवाइड करना होता है। ये होता है नाइन इंटू टू और ये हो गया फाइव इंटू टू, ऐसे आप ब्रेक होगा। ठीक है, तो दो कितने हो गए हैं, तो दो हो गए हैं, टू पे कितने की पावर हो गई, टू पे टू की पावर इंटू, ठीक, नाइन, नाइन में कितनी थ्री हो गए हैं, थ्री पे टू की पावर इंटू फाइव कितना है, तो फाइव पे वन की पावर, है ना। अब इसे हम इरेज कर लेते हैं। तो ये मैं आपको समझाने के लिए बताता हूँ, बट आपको एग्जाम में ऐसा नहीं करना है। आपको डायरेक्ट जो भी वैल्यू पता है कि इसके इसके इतने इतने फैक्टर हो सकते हैं, या फिर इसमें दो कितने आएंगे, तीन कितने आएंगे, पाँच कितने आएंगे, सात है तो कितने आ रहे हैं, वो आपको डायरेक्ट देखना है और डायरेक्ट आपको लिखना है। ठीक, तो ये तो अगर प्राइम फैक्टराइजेशन की बात करें तो ये ऐसा होगा, बट आज हम क्या निकालना है, सम ऑफ फैक्टर, यानी फैक्टर्स का सम। ठीक, तो सम ऑफ फैक्टर निकालेंगे कैसे हम, इसको स्टार्ट करना है, कहाँ से स्टार्ट होगा, तो ये स्टार्ट होगा टू की पावर, टू पे जीरो की पावर से। ठीक है, उसके बाद हाईएस्ट कहाँ तक जाएगा, टू पे टू की पावर तक, तो टू पे जीरो की पावर प्लस सम बोला है ना, वन की पावर और टू पे टू की पावर। हमें स्टार्ट करना है जीरो की पावर से और जहाँ जाना कहाँ तक है, जहाँ तक उसकी हाईएस्ट पावर है वहाँ तक। ठीक, एक ब्रैकेट में ले लेना है और सम बोला है तो सम कर देना है। उसके बाद नेक्स्ट में क्या स्टार्ट होगा, तो नेक्स्ट में स्टार्ट हो जाएगा थ्री पे जीरो की पावर प्लस थ्री पे वन की पावर प्लस थ्री पे टू की पावर। कहाँ तक जाना है, हाईएस्ट पावर टू की पावर। तो थ्री पे कितने की पावर है, टू की पावर है। अब नेक्स्ट आ जाते हैं, इस फाइव पे कितने की पावर है, फाइव पे सिर्फ वन की पावर है, तो फाइव पे जीरो की पावर प्लस क्या हो जाएगा, फाइव पे वन की पावर। ये हो गया किसके, ये हो गया सम ऑफ फैक्टर। अब इसको क्या करना है, आपको ऐड करना है और फिर मल्टीप्लाई करना है। तो दो पे दो की पावर कितना हो जाएगा, चार, चार और ये दो कितना हो जाएगा, चार और दो छः, और ये दो पे जीरो की पावर यानी कितना होता है, सात। तो इस पूरे को सम करने पर कितना आ जाएगा, ठीक है, तो इस पूरे को सम करने पर कितना आ जाएगा, तो इस पूरे को सम करने पर आ जाएगा सेवनटीन, ठीक है। ये नाइन हो जाएगा, नाइन और three twelve, twelve plus one कितना हो जाएगा थर्टीन, ठीक, इंटू फाइव पे जीरो, ये वन फाइव हो जाएगा और ये वन हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा सिक्स। इस पूरे को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा वन एट्टी के सम ऑफ फैक्टर आ जाएंगे, ठीक है। तो कर लीजिए मल्टीप्लाई, तो हो जाएगा बयालीस और बयालीस इंटू थर्टीन छब्बीस, छः आ जाएगा पाँच, बावन और चार छप्पन, दो, दो बचा था ना, सॉरी, बावन और दो चौवन, ठीक है, फाइव फोर्टी सिक्स ये आ जाएगा इसका सम ऑफ फैक्टर, ठीक है। अब कैसे क्या किया हमने, ऐसा क्यों किया, है ना, ये आपके मन में सवाल चल रहे होंगे, ऐसा ही क्यों किया, तो मैं इसको थोड़ा एक, एक बार एक्सप्लेन कर देता हूँ। हमारे पास दो की चॉइस क्या थी कि दो पे जीरो की पावर, दो पे वन की पावर, दो पे टू की पावर हाईएस्ट, ठीक है। तीन की चॉइस क्या थी, तीन पे जीरो की पावर, तीन पे वन की पावर और तीन पे टू की पावर। जीरो की पावर मतलब हम दो को एक भी बार ना ले, या फिर तीन पे जीरो की पावर मतलब तीन को एक भी बार नहीं लेने वाली कंडीशन क्या होती है, वो जीरो की पावर होती है। वैसे पाँच की पावर, पाँच पे जीरो की पावर, पाँच पे कितनी की पावर हो जाएगी, वन की पावर हो जाएगी, ठीक है। अब देखो ध्यान, ध्यान से क्या करना है इसमें। एक हम चॉइस ले सकते हैं क्या कि दो पे जीरो की पावर लिया, तीन पे ले लिया और पाँच ले लिया। तो देखो ये आया कि नहीं आया कि तीन पाँच या पंद्रह हो जाएगा और ये टू पे जीरो की पावर मतलब दो को एक भी बार नहीं लिया तो क्या हो जाएगा वन, ठीक है। या फिर हमको ऐसा भी ले सकते हैं टू पे थ्री की टू पावर और ये हो जाएगा तो नाइन और ये फाइव कितना हो जाएगा फोर्टी फाइव हो जाएगा, ठीक है। ये चॉइस भी है। दो पे एक की पावर लिया, तीन पे जीरो की पावर लिया और तीन पे जीरो की पावर मतलब दो भी ले सकते हैं, ये भी चॉइस होगी। तो ये सारी चॉइस बनती है, है ना। तो आपको बस इतना ध्यान रखना है सिंपली, है ना, ये इतने डिटेल में नहीं जाना है, आपको इतना ध्यान रखना है कि जब भी सम ऑफ फैक्टर की बात होगी तो सम ऑफ फैक्टर आपको कैसे निकालना है। तो सम ऑफ फैक्टर आपको निकालना है, सबसे पहले आपको करना है प्राइम फैक्टराइजेशन और जीरो से स्टार्ट करना है और जितनी पावर है उसकी हाईएस्ट पावर तक आपको नोट करना है और सम बोला है तो सम कर देना। सम करने के बाद ब्रैकेट ओपन होगा और इसमें क्या होगा मल्टीप्लाई कैसा होगा, उसके बाद क्या कर देंगे इसको मल्टीप्लाई। तो सम ऑफ फैक्टर का जितने भी फैक्टर है उनका सम जो होगा 180 के कितना हो जाएगा 546 होगा। कितना होगा 546, ठीक है। तो आई होप सभी को समझ में आ गया होगा, है ना। और अगर आपको एक और एग्जांपल लेके चले तो इसका स्क्रीनशॉट लेते हुए चलना ना, स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से इसका। चलिए आगे देखते हैं। तो इसका जो आया था प्राइम फैक्टराइजेशन वो कितनी आई थी, टू पे टू की पावर इंटू थ्री पे टू के पावर इंटू फाइव पे वन की पावर। जैसे अगर हम थ्री सिक्सटी की बात करें, थ्री सिक्सटी की बात करें तो कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा टू पे थ्री की पावर इंटू थ्री पे टू की पावर इंटू, है ना, क्योंकि इसमें ये डबल है वन एट्टी का, तो इसमें दो ही एक्स्ट्रा मिलेगा, बाकी तो सेम होंगे। और फाइव पे कितनी होगी, वन की पावर। अगर इसके हम प्राइम फैक्टर का सम बोले, सम ऑफ फैक्टर बोले, तो क्या हो जाएगा, स्टार्ट होगा कहाँ से, जीरो से, टू पे जीरो की पावर प्लस टू पे वन की पावर प्लस टू पे टू की पावर प्लस हाईएस्ट कहाँ तक जाएगा, टू पे थ्री की पावर इंटू थ्री पे जीरो की पावर प्लस थ्री पे वन की पावर प्लस थ्री पे टू की पावर। अब फाइव पे देख लो, फाइव पे जीरो की पावर प्लस फाइव पे वन की पावर, ठीक, ये हो जाएगा, है ना। चलिए ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आठ और ये हो जाएगा चार, बारह, बारह और दो चौदह हो जाएगा, चौदह और एक पंद्रह, तो इसका कितना हो जाएगा, फिफ्टीन हो जाएगा इस ब्रैकेट का। इस ब्रैकेट का देखो नाइन ट्वेल्व और वन थर्टीन हो जाएगा इंटू फाइव और वन कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा, कितना हो जाएगा, सिक्स। तो इसका पूरा मल्टीप्लाई करने पर कितना आ जाएगा, तो पूरा मल्टीप्लाई करने पर आ जाएगा इसमें, तो इसमें पूरा मल्टीप्लाई करने पर आ जाएगा वन वन सेवन जीरो, कितना आ जाएगा, वन वन सेवन जीरो आ जाएगा। चलिए अब क्या करेंगे, तो अब हम आगे आगे के जो आगे इस पर प्रैक्टिस कर लेते हैं, उसके बाद हम सेशन को स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो मतलब इस पर बेस्ड क्वेश्चन करेंगे। तो सबसे पहले और भी इतने में क्या क्या क्वेश्चन बन सकते हैं, तो हमने एक एग्जाम्पल लिया है, जैसे बोला है the sum of all factor of three thousand six hundred which are, जिसमें आपको टोटल नंबर ऑफ फैक्टर निकालना है, इवन फैक्टर निकालना है, ऑड फैक्टर कैसे निकालना है, मल्टीपल ऑफ सिक्स कैसे निकालना है, ending with five, ending with zero वाले कैसे निकालना है, प्राइम फैक्टर का सम कैसे होगा, कंपोजिट फैक्टर का सम कैसे होगा, एंडिंग विथ फाइव वाला, परफेक्ट स्क्वायर वाला और परफेक्ट क्यूब वाला, है ना। तो ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले हम इसकी हम फैक्टराइजेशन कर लेते हैं। हंड्रेड, हंड्रेड क्या हो जाएगा, तो हंड्रेड में हो जाएगा टू पे टू का स्क्वायर इंटू फाइव पे टू का स्क्वायर। अब बचा कितना, थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स हो जाएगा nine into four, nine into four यानी टू पे, टू पे कितने हो जाएगा, तो टू पे हो जाएगा आपका टू पे नाइन इंटू फोर, टू पे टू की पावर और नाइन यानी थ्री पे टू की पावर हो गया, ठीक है। तो पूरा अगर हम बात करें तो दो कितने हो गए हमारे पास, दो हो गए टू पे फोर की पावर।
इंटू थ्री कितने हो गए हैं तो थ्री पे टू की पावर इंटू फाइव कितने हो गए हैं तो फाइव पे टू की पावर, ठीक है। अब क्या करना है, तो अब बताना है कि टोटल नंबर ऑफ फैक्टर कितने होंगे, तो निकाल लेते हैं भाई टोटल नंबर ऑफ फैक्टर कैसे होंगे, ऐड करना पड़ेगा इसको। ये हो जाएगा टू पे जीरो की पावर प्लस टू पे वन की पावर, टू पे टू की पावर, टू पे थ्री की पावर, टू पे फोर की पावर, यहाँ तक जाएंगे हाईएस्ट। उसके बाद थ्री का, थ्री पे जीरो की पावर प्लस थ्री पे वन की पावर प्लस थ्री पे टू की पावर, हाईएस्ट टू की पावर है। फाइव का देख लेते हैं, फाइव पे वन की पावर प्लस फाइव पे टू की पावर प्लस फाइव पे थ्री की पावर, हो गया। कर लीजिए भाई इसको सॉल्व। ये कितना हो जाएगा, <clears throat> टू पे ये हो जाएगा सोलह, सोलह और ये कितना हो जाएगा आठ, चौबीस, चौबीस और चार अट्ठाईस, अट्ठाईस और दो तीस और ये इकतीस, ये हो जाएगा थर्टी वन, ठीक। इंटू इसका देख लेते हैं भाई, नौ और तीन बारह और एक तेरह, तेरह हो गया। ये कितना होगा एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस और पच्चीस, एक सौ पचास और ये जीरो की पावर, अच्छा सॉरी सॉरी, अच्छा जीरो की पावर लेना था ना, गलत कर दिया मैंने। ये जीरो की पावर, वन की पावर, टू की पावर, पच्चीस और पाँच तीस और एक इकतीस, ठीक है। नौ सौ इकसठ इंटू तेरह तो तीन आ जाएगा, अठहत्तर, सेवन आ जाएगा, तो सत्रह, हम्म तो इतना आ जाएगा। ये हो गए इसके टोटल नंबर ऑफ फैक्टर, ठीक है। क्या हो जाएंगे ये टोटल नंबर ऑफ फैक्टर हो जाएंगे, ठीक है। तो आई होप सभी को समझ में आ गया होगा सारी चीज़ें कि टोटल नंबर ऑफ फैक्टर कैसे आएंगे। अब मैं इसको इरेज करूंगा तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से, तो फिर बाकी चीज़ें मैं इरेज करूंगा। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, टोटल नंबर ऑफ फैक्टर कितने हो जाएंगे इसके, कैसे निकालना है वो मैंने बता दिया है ना। टोटल नंबर ऑफ फैक्टर, चलो इनको मैं ऊपर लिख देता हूँ, ठीक, तो आसानी रहेगी। दो पे जीरो की पावर प्लस दो पे वन की पावर प्लस टू पे थ्री की पावर प्लस टू पर फोर की पावर, ब्रैकेट में थ्री पे जीरो की पावर, थ्री पे वन की पावर, थ्री पे टू की पावर, दूसरे ब्रैकेट में फाइव पे जीरो की पावर प्लस फाइव पे वन की पावर और फाइव पे टू की पावर, ठीक है। चलिए हो गया होगा सभी को क्लियर।
चलिए टोटल नंबर ऑफ फैक्टर निकाल लिया हमने। अब देखते हैं हम इवन फैक्टर। तो इवन फैक्टर आपको कैसे निकालना है, है ना। इवन फैक्टर का मतलब क्या है कि जैसे जो ये वाली चॉइस है कि दो पे जीरो की पावर, ये चॉइस आपको नहीं लेनी। कहाँ से स्टार्ट करना है आपको, तो आपको स्टार्ट करना है कहाँ से, तो आपको स्टार्ट करना है कि दो कम से कम एक बार लेना ही पड़ेगा, जब जाके इवन फैक्टर होगा आपका। क्या होगा, इवन फैक्टर होगा तब जाके, ठीक। जैसे दो पे जीरो की पावर, दो पे वन की पावर, दो पे तीन की पावर, दो पे दो की पावर, दो की पावर, दो पे तीन की पावर, है ना, और दो पे चार की पावर। ये वाली चॉइस नहीं होगी क्योंकि दो पे जीरो की पावर मतलब दो को हमने एक भी बार नहीं लिया, और दो को जब भी हम किसी भी वैल्यू में अगर दो नहीं होगा तो वो इवन नंबर तो होता ही नहीं, इवन फैक्टर होगा ही नहीं, तो ये वाली चॉइस होगी हमारी कैंसिल। तो यहाँ से आपको स्टार्ट करना पड़ेगा, कम से कम एक बार दो लेना पड़ेगा, मैक्सिमम तो आप कितने बार भी ले सकते हैं, मैक्सिमम कितनी बार, जितना उसका फैक्टर होगा, हाईएस्ट पावर होगी उतनी बार, ठीक है। तो मैं इसको डायरेक्ट लिख दे रहा हूँ यहाँ पर, तो इसको लिख लेते हैं टू पे वन की पावर प्लस टू पे, अच्छा मैंने कुछ गड़बड़ किया क्या यहाँ, टू पे जीरो की पावर, टू पे वन की पावर और टू पे टू की पावर, टू पे टू की पावर, टू पे थ्री की पावर और टू पे कितनी की पावर हो गई, फोर की। ऐसे ही थ्री पे जीरो की पावर, तो ये तो सेम रहेगा, इसमें कोई अंतर नहीं आएगा, इसमें तो कोई चेंजेस नहीं आएगा, है ना, ये सेम रहेगा। और फाइव पे जीरो की पावर प्लस फाइव पे वन की पावर प्लस फाइव पे टू की पावर, ये हो जाएगा पच्चीस पाँच तीस और एक इकतीस इंटू नौ और तीन बारह और एक तेरह इंटू चार की पावर हो जाएगा आपका सोलह, सोलह और आठ चौबीस, चौबीस और ये चार, चौबीस और चार अट्ठाईस, अट्ठाईस और दो कितना हो जाएगा तीस, तीस हो गया। अब कर लीजिए मल्टीप्लाई इसको, ये हो जाएगा नाइन्टी थ्री इंटू कितना हो जाएगा थर्टीन, थर्टीन से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो इसका आ जाएगा कितना, इवन फैक्टर कितने हो जाएंगे, तो इवन फैक्टर हो जाएंगे आपके कितने वन ट्वेंटी नाइन्टी, है ना, कितने हो जाएंगे वन ट्वेंटी नाइन्टी हो जाएंगे, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट लेते हुए चलना है भाई, वन ट्वेंटी नाइन्टी हो जाएगा, कितना हो जाएगा वन ट्वेंटी नाइन्टी, ठीक। तो इसको यहाँ पे लिख लेता हूँ मैं वन ट्वेंटी अपॉन नाइन्टी।
तो इसका हो जाएगा थर्टी इंटू थर्टीन इंटू कितना हो जाएगा थर्टी वन, तो इसका पूरा कितना हो जाएगा वन ट्वेंटी नाइन्टी हो जाएगा, ठीक है। तो आई होप सभी को समझ में आ गया होगा इवन फैक्टर कैसे निकालना है कि कम से कम आपको एक दो तो लेना ही लेना है। ऑड वाले में क्या है, ऑड वाले में दो का कोई काम ही नहीं है, है ना, ऑड वाले में दो का कोई काम ही नहीं है। ऑड में कौन से लेने पड़े, ऑड नंबर, ऑड नंबर का यही हो जाएगा भाई। ये कितना हो जाएगा नौ और तीन बारह और एक तेरह इंटू पाँच का, पाँच का कितना हो जाएगा इकतीस, पाँच तीस और एक इकतीस, मल्टीप्लाई कर दो, तीन एक चार सौ तीन। तो ऑड वाले जो होंगे ऑड फैक्टर कितने हो जाएंगे, तो ऑड, ऑड फैक्टर हो जाएंगे आपके कितने, ऑड फैक्टर हो जाएंगे फोर जीरो थ्री, जिसमें हमें दो लेना ही नहीं है। ऑड वाले में सिर्फ ऑड को लेना है, जिसमें दो हमको लेना ही नहीं था, तो ऑड फैक्टर कितने हो जाएंगे फोर जीरो थ्री हो जाएंगे, ठीक है। तो आई होप सभी को क्लियर हो गई सारी चीज़ें। आगे चलते हैं अब। अब क्या है multiple of six. Multiple of six का मतलब क्या है कि कम से कम एक दो होना चाहिए और कितना होना चाहिए, एक तीन होना चाहिए। तो देखो ध्यान से, मैं इसको ब्लैक पेन करके दिखा देता हूँ ताकि आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाए। तो ये वाली चॉइस कैंसिल हो जाएगी, है ना। अगर हम तीन को एक भी बार नहीं लेंगे तो वो तीन का मल्टीपल तो होगा ही नहीं, और दो को हम एक बार नहीं लेंगे, ये चॉइस भी क्या हो जाएगी, कैंसिल हो जाएगी, है ना। ये चॉइस हमारे पास नहीं बची है क्योंकि हमें मल्टीपल ऑफ सिक्स बताना है। क्या बताना है, मल्टीपल ऑफ सिक्स। तो कम से कम एक दो तो होना चाहिए और कम से कम एक तीन तो होना ही चाहिए, है ना, कम से कम। तो यहाँ से स्टार्ट होगा तो यहाँ से स्टार्ट कर लीजिए और उसको यहाँ से स्टार्ट कर लीजिए, बाकी इसमें कोई चेंजेस नहीं होगा। तो ये हो जाएगा सोलह आठ चौबीस, चौबीस और चार अट्ठाईस और ये दो कितना हो जाएगा तीस, तो ये हो जाएगा थर्टी इंटू यहाँ से कितनी बची है नौ और तीन बारह हो गया, और यहाँ से चॉइस कितनी बची है पाँच पच्चीस और एक इकतीस, तो कितना हो जाएगा नाइन नाइन्टी थ्री और जीरो और बारह से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो इतने हो जाएंगे, है ना। जो मल्टीपल ऑफ सिक्स बोला है कितना हो जाएगा, तो ग्यारह हज़ार एक सौ छः मल्टीपल ऑफ सिक्स का जो सम ऑफ फैक्टर हो जाएंगे वो कितने हो जाएंगे, तो मल्टीपल ऑफ सिक्स का जो फैक्टर हो जाएंगे कितने हो जाएंगे ग्यारह हज़ार साठ हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा इसका राइट आंसर। I hope सभी को क्लियर हो रहा होगा, ठीक। चलिए आगे चलते हैं भाई, साथ में स्क्रीनशॉट लेते हुए चलना है ना, कॉन्सेप्ट ज़्यादा है, डिस्कस पूरी सारी वैल्यू डिस्कस करना है, और एक बार ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया तो आपको क्वेश्चन, आप सारे क्वेश्चन कर लोगे खुद से, ठीक। कॉन्सेप्ट मेन होता है। चलिए आगे देख लेते हैं। आगे क्या बोला, ending with zero. Ending with zero मतलब क्या होता है कि कम से कम एक पाँच होना चाहिए, कम से कम एक दो होना चाहिए। तो पाँच की ये वाली चॉइस कैंसिल हो जाएगी, एक पाँच तो होना ही चाहिए और कम से कम एक दो तो होना ही चाहिए, तो ये वाली चॉइस भी इसकी कैंसिल हो जाएगी, ठीक है। पहले इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ये कितना होगा पच्चीस और पाँच कितना हो जाएगा तीस इंटू, यहाँ तो कोई बाउंडेशन नहीं है, नौ और तीन बारह और एक तेरह, ये आ गया तेरह, ठीक है। यहाँ हम दो, दो पे जीरो की पावर वाली चॉइस नहीं बची हमारे पास, यहाँ से स्टार्ट होगा और यहाँ ख़त्म हो जाएगा। ये हो जाएगा सोलह आठ चौबीस और चार अट्ठाईस और दो कितना हो जाएगा तीस।
तीस, तो ये हो जाएगा नौ सौ और one one seven double zero, ये हो जाएगा इसका राइट आंसर, ठीक है। तो एंडिंग विद जीरो के कितने सम ऑफ फैक्टर का, के सम ऑफ फैक्टर कितना हो जाएगा, one one seven double zero, ठीक है। तो आई होप सभी को सारी चीज़ें क्लियर हो रही होगी, है ना, बिल्कुल आराम से और अच्छे से हम डिस्कस कर रहे हैं ताकि आपको कोई भी कॉन्सेप्ट ना रहे, बच ना बचे, सारी चीज़ें आपको अच्छे से क्लियर हो जाए, ठीक है। चलिए अब प्राइम का देखते हैं, है ना, प्राइम फैक्टर्स का सम क्या बोल रहा है, प्राइम फैक्टर का सम, ठीक है। तो प्राइम फैक्टर का आपको पता है, प्राइम फैक्टर में भी हमने सारी चीज़ें डिस्कस करी थी कि प्राइम फैक्टर में क्या करना होता है। तो प्राइम फैक्टर में करना होता है बस प्राइम नंबर लेना होता है। क्या लेना होता है, प्राइम नंबर, ठीक है। तो प्राइम नंबर कौन कौन से है, प्राइम नंबर है एक तो दो, है ना, जिसमें वो फैक्टराइज होता है। प्राइम नंबर कौन कौन से है जिसमें वो वैल्यू फैक्टराइज होती है, ठीक है। देखो मैं बता देता हूँ ध्यान से। प्राइम नंबर कौन सा है, एक तो दो है, एक तो तीन है और एक पाँच है, तो इसका सम हो जाएगा two plus three plus five, कितना हो जाएगा इसका सम, टेन। तो प्राइम प्राइम फैक्टर्स का जो सम होगा वो कितना हो जाएगा, टेन हो जाएगा। कितना हो जाएगा, टेन। उसमें सिर्फ प्राइम नंबर लेना है आपको, उसकी पावर और से कोई मतलब नहीं है, ठीक है। अब कंपोजिट वाला, कंपोजिट वाला मैं लास्ट वाले में भी डिस्कस किया था कि टोटल में से अगर हम प्राइम और क्या प्राइम प्लस वन को माइनस कर दे तो क्या आएंगे आपके, कंपोजिट आ जाएंगे। क्या आ जाएंगे आपके, कंपोजिट, ठीक है। तो टोटल हमने कितना निकाला था, तो टोटल हमने कितना निकाला था, लिखा नहीं क्या यहाँ पर, ट्वेल्व फोर नाइन्टी थ्री, ये हो गया टोटल। और टोटल में से प्राइम, प्राइम कितना है, टेन प्लस वन इलेवन, हम क्या कर देंगे इसमें से माइनस कर देंगे, कितना हो जाएगा two eight four twelve, twelve four twelve thousand four hundred eighty two आ जाएगा। कितना आ जाएगा, twelve thousand four hundred eighty two. इसका राइट आंसर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका twelve thousand eight hundred, twelve thousand four hundred eighty two, ठीक है। एंडिंग विथ फाइव कि कम से कम एंड में फाइव होना चाहिए, ठीक है। अगर हम मान लो पाँच का दो से मल्टीप्लाई करते हैं तो इसमें एंड में तो जीरो आ जाएगा हर कंडीशन में। मतलब अगर पाँच का हम इवन नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तो एंड में जीरो आएगा, अगर पाँच का हम ऑड नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे, इससे मल्टीप्लाई करेंगे तीन से, तो एंड में कितना आएगा, पाँच। तो हमको इवन नंबर तो लेना ही नहीं है, तो ये सारी चॉइस तो कैंसिल हो जाएगी। कौन सी वाली, दो वाली चॉइस तो क्या हो जाएगी, सारी कैंसिल हो जाएगी। दो वाली चॉइस क्या हो जाएगी आपकी, कैंसिल हो जाएगी। तो ये तो हम ले ही नहीं सकते क्योंकि अगर दो से कोई भी वैल्यू से मल्टीप्लाई करेंगे तो एंड में क्या आएगा, जीरो आ जाएगा। अब चॉइस कौन सी बची है आपके पास, थ्री वाली और कौन सी बची, फाइव वाली। फाइव वाली बची है, फाइव पे टू की पावर थी, फाइव वाली चॉइस ले लेते, कर लेते उसको।
हाँ इसमें कोई बाउंडेशन नहीं है, इसको पूरा ले सकते हैं, इसको भी पूरा ले सकते हैं। देख लेते हैं भाई, ये कितना हो जाएगा, पच्चीस पाँच तीस और एक इकतीस थर्टी वन इंटू ये कितना हो जाएगा, नौ और तीन बारह और एक तेरह। ठीक है, कर लीजिए इसको मल्टीप्लाई, कितना आएगा मल्टीप्लाई करने पर। अच्छा इकतीस, इकतीस तो नहीं आना चाहिए। देखो ध्यान से, ending with five, ending with five की चॉइस क्या है, फाइव पे जीरो की पावर, फाइव पे वन की पावर, फाइव पे टू की पावर। ठीक है, अब ये वाली चॉइस हम नहीं ले सकते। अगर पाँच हमने एक भी बार नहीं लिया, पाँच पे जीरो की पावर इंटू थ्री कर दिया तो कितना आएगा, तो यहाँ तो वन हो जाएगा, ये तो कितना हो जाएगा, थ्री आ जाएगा। अब यहाँ एंड में फाइव तो आया ही नहीं, तो ये वाली चॉइस नहीं हम नहीं ले सकते। कम से कम आपको पाँच एक बार लेना ही पड़ेगा, पाँच एक बार लेना ही पड़ेगा, पाँच एक बार लेना ही पड़ेगा। तो पाँच पे एक की पावर और पाँच पे दो की पावर, एक बार पच्चीस और पाँच, ये कितना हो जाएगा, तीस इंटू। ठीक है, अब यहाँ देखो यहाँ क्या हो जाएगा, तो तीन में तो कोई बाउंडेशन है नहीं है, तो ये हो जाएगा नौ और तीन बारह, बारह और एक कितना हो जाएगा, तेरह, ये हो जाएगा तेरह इंटू तीन कितना हो जाएगा, तीन सौ नब्बे। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो कितना हो जाएगा, एंडिंग विद फाइव वाले टोटल सम ऑफ फैक्टर कितना हो जाएगा, थ्री नाइन्टी हो जाएगा। कितना हो जाएगा, थ्री नाइन्टी। ठीक है, तो सारी चीज़ें ध्यान से समझना है, और कोई चीज़ पे अगर आप डाउट को डाउट होगा, मैंने एक्सप्लेन तो कर दिया, रिवाइंड करके आप देख लेना अच्छे से। ठीक है, परफेक्ट स्क्वायर क्या होता है कि हम स्क्वायर देखते हैं, क्या देखते हैं इसमें, स्क्वायर। ठीक, क्या देखते हैं, स्क्वायर देखते हैं, उसकी पावर को डिवाइड करते हैं। हाईएस्ट पावर कितने की है, चॉइस कौन कौन सी होगी परफेक्ट स्क्वायर में, एक, दो और तीन। ठीक है, परफेक्ट स्क्वायर की चॉइस कितनी हो गई, दो पे जीरो की पावर, दो पे दो की पावर और दो पे चार की पावर। ठीक है, उसके बाद थ्री की चॉइस देखो, एक और दो परफेक्ट स्क्वायर वाली, तीन पे जीरो की पावर प्लस तीन पे दो की पावर। ठीक है, चलिए आगे देख लेते हैं। हाँ, पाँच वाला देख लेते हैं, पाँच पे जीरो की पावर और पाँच पे दो की पावर, परफेक्ट स्क्वायर, पाँच पे जीरो की पावर प्लस पाँच पे दो की पावर, कर लो मल्टीप्लाई, सोलह और आठ चौबीस, चौबीस और एक पच्चीस इंटू नौ और एक दस इंटू पच्चीस और एक छब्बीस। ठीक है, अब करना है इसका मल्टीप्लाई, तो जल्दी से बता दो इसका मल्टीप्लाई क्या होगा।
कहीं गलत तो नहीं कर दिया मैंने, सोलह और चार है ना, अरे यार सोलह और ये चार, बीस और एक इक्कीस, इक्कीस हो जाएगा, ठीक है, इक्कीस हो गया। अब करना मल्टीप्लाई, तो इक्कीस का मल्टीप्लाई कर देंगे छः में, कितना हो जाएगा सिक्स ट्वेल्व चालीस और चौवन हो जाएगा, और लास्ट में लगा देंगे जीरो। तो इसका जो राइट आंसर है वो कितना होगा, परफेक्ट स्क्वायर वाला sum of factor four five four six zero हो जाएगा। कितना हो जाएगा, फाइव फोर सिक्स जीरो। देखना है परफेक्ट क्यूब, क्या देखना है, परफेक्ट क्यूब। तो परफेक्ट क्यूब देख लीजिए, परफेक्ट क्यूब कैसे करेंगे, है ना। चलिए परफेक्ट क्यूब का देख लेते हैं। अब ब्लैक से कर लेता हूँ मैं इसको, यहाँ से थोड़ा थोड़ा इरेज कर देते हैं ताकि आपको समझाने में आसानी हो। उसके बाद इसको भी इरेज कर देते हैं। चलिए ब्रैकेट राइट से कर लेते हैं अब पूरा लालम लाल। अब बोला परफेक्ट क्यूब, परफेक्ट क्यूब में क्या होगा, तो परफेक्ट क्यूब में चॉइस क्या हो गई, दो पे जीरो की पावर प्लस दो पे तीन की पावर, है ना। इसके बाद तो कोई क्यूब है नहीं है इसमें, इसमें चॉइस क्या है, इसमें तो क्यूब कोई नहीं है, मतलब तीन पे जीरो की पावर इंटू, इसमें कोई चॉइस नहीं है, मतलब पाँच पे जीरो की पावर, इसका तो हो जाएगा एक इंटू एक का चेक कर लो, आठ और एक नौ, कितना हो जाएगा, आठ और एक नौ, तो कितना हो जाएगा टोटल परफेक्ट क्यूब वाले कितने हो जाएंगे, नौ हो जाएंगे। कितने हो जाएंगे, नौ। ठीक है, तो I hope सभी को सारी चीज़ें समझ में आ गई होगी, है ना। एक बार वीडियो को रिवाइंड करके सारी चीज़ें देख लेना, हमने सारा डिस्कस कर लिया। Total factor, total sum of factor कैसे निकालना है, even factor sum, even, even factor का सम, फिर ऑड फैक्टर का सम, उसके बाद multiply with multiple of six वाले फैक्टर का सम एंडिंग विद जीरो मतलब टेन वाला, प्राइम फैक्टर हो गए, कंपोजिट फैक्टर हो गए, एंडिंग विद फाइव हो गया, परफेक्ट स्क्वायर हो गया, परफेक्ट क्यूब हो गया। सारी चीज़ें हमने अच्छे से डिस्कस कर ली है। ठीक है, तो I hope सभी को सारी चीज़ें समझ में आ गई होगी। ठीक है, अब चलते हैं हम आगे आज के हम कॉन्सेप्ट पे और आज के हम क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं आगे। चलिए भाई चलते हैं। तो ये रहा आज का आपके सामने फर्स्ट क्वेश्चन। वीडियो को पॉज कीजिए, क्वेश्चन को खुद सॉल्व कीजिए, उसके बाद ही मेरा एक्सप्लेनेशन देखिए, जिससे कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो सके। तो आप लोगों ने क्वेश्चन सॉल्व कर लिया होगा, अब हम क्वेश्चन को डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, क्वेश्चन को रीड करना है, क्वेश्चन में पूछ क्या रहा है वो देखना है, उसके बाद ही आपको आगे क्वेश्चन सॉल्व करना है। ठीक है, क्या बोल रहा है, x is a factor of 360, x is divisible by 4 6, the sum of all possible value of x and y, find the least number which gives perfect cube। ठीक, तो 360 के ऐसे फैक्टर देखना है जो x से डिविजिबल है और जो चार और छः का मल्टीपल हो। चार और छः का मल्टीपल यानी चार और छः का मल्टीपल कौन सा होगा, तो वो होगा उसका एलसीएम। और अगर एलसीएम की बात करेंगे, चार और छः का एलसीएम कितना होगा, बारह होगा। बड़ी वैल्यू लिया बारह, छः लिया, छः से छः का मल्टीपल चेक कर लिया, ठीक है, बारह हो गया। ओके, आगे।
अब इसका बारह का क्या होगा, बारह का फैक्टराइज कर लेते हैं, चार तिया बारह, तो चार तिया बारह मतलब दो पे दो की पावर इंटू तीन पे कितना हो गया, एक की पावर हो गई, तीन पे कितने की पावर हो गई, एक की, ठीक है। Sum of all possible values x is y, तो सम करने पर find the least number which gives perfect cube when multiple with y, तो कौन सी वैल्यू से मल्टीप्लाई किया जाए कि मल्टीपल क्या हो जाए, y का मल्टीपल हो जाए, ठीक है। अब 360 के हम देख लेते हैं भाई, 360 का, 360 का क्या होता है, 360 का, अ, 360 का टोटल फैक्टर, तो नौ इंटू चार इंटू पाँच इंटू दो, तो ये हो जाएगा टू पे थ्री की पावर, थ्री पे टू की पावर और फाइव पे वन की पावर, ये हो गए थ्री सिक्सटी के फैक्टर, ओके। अब बोला है कि चार और छः का मल्टीपल होना चाहिए, तो कम से कम दो, दो तो होना चाहिए, दो से कम में चलेगा ही नहीं, और तीन कम से कम एक बार होना चाहिए, तो कितनी चॉइस बची है हमारे पास, यहीं से स्टार्ट हो जाएगी। टू पे टू की पावर होना चाहिए कम से कम, और मैक्सिमम कितना हो जाएगा, टू पे थ्री की पावर। नेक्स्ट वाला देख लेते हैं, कम से कम तीन तो एक होना ही चाहिए, तीन पे एक की पावर प्लस तीन पे कितने की पावर हो जाएगी, तो तीन पे दो की पावर हो जाएगी। उसके बाद पाँच में तो कोई बाउंडेशन नहीं है, पाँच पे जीरो की पावर प्लस पाँच पे एक की पावर, ठीक है। अब देख लेते हैं भाई इसको, कर लेते हैं multi sum, sum of factor कर लेते हैं, ऐड करके आठ और चार, आठ और चार हो जाएगा बारह, ठीक है। नौ और तीन, नौ और तीन भी कितना हो जाएगा बारह इंटू ये कितना हो जाएगा पाँच और एक छः, छः हो गया one forty four into six, तो चौबीस चार हो गया तो छियासी, ये हो गया, ये हो गया इसका सम ऑफ फैक्टर, ठीक है। ये किसके बराबर हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका y के बराबर, किसके बराबर हो गया है, तो ये y के बराबर हो गया है, किसके बराबर हो गया है, y के, है ना। सम ऑफ फैक्टर करने पर जो आएगा वो क्या हो गई, y के बराबर हो गई, हमें क्वेश्चन में बताया है, ठीक है। अब इसको फैक्टराइज कर लेते हैं, तो इसको फैक्टराइज करेंगे तो आठ और दस से नौ से कट जाएगा वैल्यू, नौ से कट रही वैल्यू, काट लेते हैं नौ से, नौ से काट दिया, नौ नौ इक्यासी हो गया, और कितना बचेगा पाँच, तीन से नौ से और कट जाएगा, तो तीन तीन और अलग कर देते इसमें से, तीन इंटू बत्तीस तीन छियानवे, बत्तीस हो जाएगा, ठीक है। तो इसको फैक्टराइज इधर लिख रहा हूँ मैं, तो टू पे बत्तीस यानी हो जाएगा टू पे फाइव के पावर इंटू थ्री पे थ्री की पावर, ठीक है। तो बोल क्या है देखो, which gives perfect cube when multiply with y, तो y में किस वैल्यू से मल्टीप्लाई करा जाए तो क्या हो, परफेक्ट क्यूब बन जाए। y की वैल्यू ये है, अब इसको फैक्टराइज कर दिया, देखो ये तो परफेक्ट क्यूब है, इसको कुछ करना ही नहीं है। अब देखो ये परफेक्ट क्यूब है क्या, नहीं है, या तो ये टू पे थ्री की पावर होना चाहिए था या तो ये टू पे सिक्स की पावर होना चाहिए। तो नियरेस्ट हम किससे मल्टीप्लाई करें कि ये परफेक्ट क्यूब बन जाए, तो इसमें पाँच दो है और परफेक्ट क्यूब होने के लिए कितने दो चाहिए, तो इसमें चाहिए कम से कम छः दो चाहिए, एक और दो की कमी है। तो हम क्या करेंगे, इसमें एक और दो से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये क्या बन जाएगा आपका परफेक्ट क्यूब बन जाएगा। क्या बन जाएगा, परफेक्ट क्यूब बन जाएगा। तो आई होप सभी को ये क्वेश्चन समझ में आया होगा, है ना, अच्छे से, और सारी चीज़ें क्लियर हो गई होगी। ठीक है, तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से, फिर हम चलेंगे आगे अगले क्वेश्चन पे। ले लीजिए भाई स्क्रीनशॉट इसका। चलिए ले लिया होगा स्क्रीनशॉट। अब चलते हैं हम आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। वीडियो जब अपलोड होता है ना, तो जैसे अब क्लास एंड होती है तो आपको ज़रूर ज़रूर बताना है कि भाई आपको क्लासेस कैसे लग रही है, समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है ना, ये बहुत ज़रूरी होता है। इससे टीचर को मोटिवेशन मिलता है और वो नई नई चीज़ें लेके आने की कोशिश करता है। तो आपको वीडियो एंड होने के बाद ना कमेंट बॉक्स में बिल्कुल कमेंट करना है कि भाई आपको क्लासेस कैसे लग रही है, समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है, सारी चीज़ें। ठीक है, लेवल में हम कोई कमी नहीं करेंगे, बिल्कुल बेसिक से और एडवांस लेवल जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं सारी चीज़ें हम अच्छे से आराम से डिस्कस करेंगे। ठीक है, हम्म, चलिए अगले अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है आपसे, तो उसको वीडियो को पॉज करके आपने क्वेश्चन तो सॉल्व कर ही लिया होगा। चलिए मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। X is a factor of 360, x is divisible by, ये तो हो गया था क्वेश्चन, तो हो गया है। Next question, what is the sum of full all the factors 1080 which are multiple of 3 and end with 5, है ना। तो जो लोग अभी इसको पॉज करके वीडियो सॉल्व करना है ना पहले, है ना, उसके बाद मेरा एक्सप्लेनेशन देखना है। What is the sum of all factors 1080 which are multiple of 3 and end with 5। तो मल्टीपल 3 का होना चाहिए कम से कम, और एंड किससे होना चाहिए, 5 से होना चाहिए। तो इसको डिवाइड कर लेते हैं भाई, 9 से कर लो डिवाइड, टेन हो जाएगा, तो 9 से करेंगे 1 टाइम्स जाएगा और कितने बार जाएगा, 2 टाइम्स, और 9 हो गया और कितना हो गया, 5 इंटू टू हो गया। ठीक है, ये उतना होता है 4 इंटू तीन, तो दो और दो, टू पे कितनी पावर हो गई, 3 के इंटू, तो हटा दो 9 और 3, तो 3 पे कितनी बार हो गई, 3 की, इसको भी हटा दो, 4 हो चुका है, 3 हो चुका और 5 पे कितनी बार हो गई, 1 की पावर हो गई है। तो इसकी प्राइम फैक्टराइजेशन हो गई है किसकी, 1080 की। अब बोल क्या रहा है कंडीशन की 3 का मल्टीपल होना चाहिए और एंड कितना होना चाहिए, 5 से, है ना। अगर एंड 5 से होना चाहिए, अगर हम 5 में किसी भी वैल्यू सब इवन नंबर का मल्टीप्लाई करें, इवन नंबर क्या होता है 2, तो कितना बन जाएगा 10, 10 मतलब कितना जाएगा 0, और 0 आएगा एंड में आ जाएगा क्या 0, तो हमें तो 0 चाहिए नहीं, हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए 5, 5 चाहिए तो हमें किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ऑड नंबर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ऑड नंबर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ठीक है, ऑड नंबर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ठीक, चलो अब देख लेते हैं क्या करना है इसको। तो ऑड नंबर से मल्टीप्लाई अगर करना है इसको तो देख लो ध्यान से, ठीक है। और नंबर से मल्टीप्लाई करना है तो क्या करना है, तो दो तो हम ले ही नहीं सकते इसमें, दो हम एक भी नहीं ले सकते, और कम से कम तीन का मल्टीपल होना चाहिए। तो तीन पे इसकी चॉइस क्या हो गई, तीन पे जीरो की पावर, तीन पे एक की पावर, तीन पे जो तो है, मगर तीन पे जीरो की पावर हम ये ले ही नहीं सकते। अगर तीन पे जीरो की पावर हमने लिया तो वो तीन का मल्टीपल तो होगा ही नहीं, क्योंकि हमने तीन को लिया ही नहीं है। तो ये वाली चॉइस हो गई कैंसिल, ठीक है। तो आपको क्या करना है, कहाँ से स्टार्ट करोगे आप, थ्री पे वन की पावर प्लस थ्री पे टू की पावर प्लस थ्री पे थ्री की पावर, ठीक है। ब्रैकेट में फाइव वाला देख लो, तो फाइव वाला क्या हो जाएगा, फाइव पे फाइव पे जीरो की पावर और फाइव पे वन की पावर, ये वाली चॉइस इसमें भी नहीं ले सकते, क्योंकि अगर फाइव पे जीरो की पावर लिया हमने तो पाँच का मल्टीपल तो बचेगा ही नहीं। और क्या बोला, या तो तीन का मल्टीपल होना चाहिए और एंड में पाँच होना चाहिए, तो कम से कम एक पाँच तो होना ही चाहिए। तो ये चॉइस भी हो गई है कैंसिल। तो हमें कम से कम पाँच को एक बार लेना ही पड़ेगा। ये हो जाएगा सत्ताईस और नौ छत्तीस और तीन उनचालीस, ठीक है। कितना हो जाएगा थर्टी नाइन, कितना हो जाएगा थर्टी नाइन इंटू ये कितना हो जाएगा पाँच, कर लो भाई मल्टीप्लाई थर्टी नाइन इंटू पाँच, तो इसको मल्टीप्लाई करने पर कितना आ जाएगा वन नाइन्टी फाइव, कितना आ जाएगा वन नाइन्टी फाइव। तो हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आई होप्स सभी को क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, है ना। एंड मल्टीपल तीन का बोला था तो कम से कम एक तीन तो लेना ही है, एंडिंग विद फाइव बोला था तो कम से कम एक पाँच तो लेना ही है। दूसरी बात, पाँच में हम इवन नंबर का मल्टीप्लाई नहीं करेंगे क्योंकि उससे वो क्या हो जाएगा, तो उससे वो वैल्यू क्या हो जाएगी, अगर इवन नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तो लास्ट में क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, जो कि हमें नहीं चाहिए। चलिए भाई आगे देखते हैं आगे क्या करना है, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया है, वीडियो को पॉज कीजिए, क्वेश्चन को खुद सॉल्व कीजिए, उसके बाद ही मेरा एक्सप्लेनेशन देखिए। जल्दी से कीजिए इसको आंसर। चलिए तो इसको देख लेते हैं क्या करना है क्या नहीं करना है इसको, है ना, सारी चीज़ें। हम्म, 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 हम्म।
क्या बोल रहा है, सबसे पहले क्वेश्चन समझना है कि क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है। There are fifty boxes, fifty pens, fifty person, है ना। कितने बॉक्स है, पचास बॉक्स है और पचास पर्सन है। One person keeps one marble in every box, है ना। तो एक बॉक्स है, बॉक्स वन, <clears throat> फिर सेकंड बॉक्स हो गया बॉक्स टू, फिर थर्ड बॉक्स हो गया बॉक्स थ्री, फोर्थ बॉक्स हो गया बॉक्स फोर, ऐसे ही चलते जाएगा। और लास्ट में क्या होगा, फोर्टी नाइन बॉक्स और कितना होगा, फिफ्टी बॉक्स, ठीक है। तो ध्यान से समझना है क्वेश्चन को, अच्छा क्वेश्चन है ये। फिफ्टी बॉक्स है एक से लेके, और पर्सन भी कितने हैं, फिफ्टी। तो फर्स्ट पर्सन है वो क्या करेगा, एक बॉक्स में कितने मार्बल रखेगा, तो एक बॉक्स में फर्स्ट पर्सन हर एक बॉक्स में एक एक मार्बल रखेगा। तो वो कितने मार्बल रखेगा, तो पचास पे एक एक बॉक्स में एक एक मार्बल रखना है, ठीक है। फिर क्या बोल रहा है, second person keeps two marble. First वाला सिर्फ एक मार्बल रख रहा है, सेकंड वाला पर्सन कितने मार्बल रख रहा है, दो रख रहा है। कितने रख रहा है, दो, ठीक है। उसके बाद एवरी सेकंड बॉक्स, और वो सेकंड बॉक्स में ही रख रहा है। कौन से बॉक्स में रख रहा है, ओनली सेकंड बॉक्स में। थर्ड वाला जो पर्सन है, थर्ड वाला क्या रख रहा है, उस थर्ड वाले में रख रहा है। कौन से वाले में रख रहा है, ओनली थर्ड वाले में। कि तीसरे में रखेगा, फिर छठवें में रखेगा, फिर नौवें में रखेगा, ऐसा वो रखते जा रहा है, ठीक है। और कितने रख रहा है, तीन तीन रख रहा है। कितने रख रहा है, तीन तीन, ठीक है। Every third box. This process goes on the till fifty keeps and fifty marble, यानी कि फिफ्टी रखे और कितने मार्बल रखे, लास्ट वाले में पचासवें बॉक्स में पचास मार्बल रखे हैं, ठीक है। यही बोला कि लास्ट वाले ने, पचासवें वाले ने पचासवां, पचासवें बॉक्स में कितने मार्बल रखे हैं, पचास मार्बल रखे हैं, ठीक है। Find the total number of marble kept in the fifty box. तो लास्ट वाले बॉक्स में टोटल कितने मार्बल रखे गए ये आपसे पूछा है, ठीक है। बिल्कुल कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, अगर आप क्वेश्चन समझ गए होंगे तो इस क्वेश्चन का आपका आंसर आ गया होगा, है ना। अगर आप नहीं समझे होंगे तो इस क्वेश्चन का आपका आंसर नहीं आएगा। बिल्कुल कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, देखना है भाई ध्यान से, ठीक है। तो एक बार मैं फिर से अपने लैंग्वेज में एक्सप्लेन कर देता हूँ। जो फर्स्ट पर्सन है वो एक मार्बल रखेगा हर एक बॉक्स में पचास तक। सेकंड पर्सन हर दूसरे बॉक्स में दो मार्बल रखेगा। थर्ड पर्सन क्या करेगा, तो हर तीसरे बॉक्स में, तीसरा हो गया, छठवां हो गया, सिक्स हो गया, नाइन्थ हो गया, ट्वेल्थ हो गया, इस बॉक्स में तीन तीन मार्बल रखेगा, है ना। फिर ऐसा प्रोसेस चलता जाएगा और फिफ्टियथ पर्सन जो है सिर्फ फिफ्टियथ बॉक्स में फिफ्टी मार्बल रखेगा। तो पूछ रहा है ऐसी कंडीशन में आपके फिफ्टी बॉक्स में कितने मार्बल आएंगे। तो देखो ध्यान से, फिफ्टी बॉक्स में मार्बल कौन कौन से आएंगे, जो फिफ्टी का मल्टीपल होगा। अब देखो तीसरा पर्सन जो है तीन तीन मार्बल रख रहा है, क्या वो फोर्टी नाइन फिफ्टी वाले में रखेगा, क्या नहीं रखेगा? क्यों? क्योंकि ये थ्री से डिवाइड होता ही नहीं है, है ना। थ्री के मल्टीपल में फिफ्टी आता ही नहीं है, फोर्टी एट आता है, उसके बाद फिफ्टी वन आता है, तो ये तो रखेगा ही नहीं। तो कौन कौन फिफ्टी वाले बॉक्स में मार्बल रखेगा, जो फिफ्टी का मल्टीपल होगा वही रखेगा, या जो जिसके पहाड़े में फिफ्टी आता है, टेबल में फिफ्टी आता है, वही पर्सन फिफ्टी बॉक्स में मार्बल रख सकता है। क्या एक के मल्टीपल में आएगा? आएगा, एक मार्बल रखेगा। क्या दो के मल्टीपल में आएगा? आएगा। कितने मार्बल रखेगा? दो। तीन के मल्टीपल में नहीं आएगा। चार के मल्टीपल में जो भी इसका चार है ना, चार से डिवाइड होता है ये, इसके पहले फैक्टराइज कर लेते हैं ना, ये हो जाएगा, इसके फैक्टर कितने होंगे, वन टू फिर फोर से भी डिवाइड नहीं होगा, फाइव से डिवाइड होगा मतलब फाइव फाइव, फिर टेन से डिवाइड होगा टेन, उसके बाद टेन के बाद क्या होगा ट्वेंटी फाइव से डिवाइड होगा ट्वेंटी फाइव, उसके बाद क्या होगा फिफ्टी, कितना होगा फिफ्टी। तो इतने लोग जो है फिफ्टी वाले बॉक्स में मार्बल रखेंगे। क्यों? क्योंकि फिफ्टी के जितने फैक्टर होंगे वही लोग फिफ्टी वाले बॉक्स में मार्बल रख सकते हैं, या फिर जो जो वैल्यू फिफ्टी को डिवाइड कर सकती है वही लोग फिफ्टी वाले बॉक्स में मार्बल रख सकते हैं। तो पहला वाला तो एक मार्बल रखेगा, दूसरे वाला दो रखेगा, पांचवा वाला पाँच रखेगा, दसवां वाला दस रखेगा, और ट्वेंटी फिफ्थ वाला ट्वेंटी फिफ्थ और फिफ्टी वाला फिफ्टी। सबको ऐड कर लो, ये हो जाएगा सेवेंटी फाइव, एट्टी फाइव, नाइन्टी, और ये कितना हो जाएगा टू और प्लस वन टोटल। तो टोटल कितने बॉक्स रखेंगे, कितने मार्बल रखेगा, तो नाइन्टी थ्री मार्बल रखेगा। कितने मार्बल रखेगा, नाइन्टी थ्री मार्बल रखेगा, ठीक है। कितने मार्बल रखेगा, तो नाइन्टी थ्री मार्बल रखेगा। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा नाइन्टी थ्री। कितना हो जाएगा नाइन्टी थ्री। चलिए जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर आगे चलेंगे हम अगले क्वेश्चन में। चलिए स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, अब चलेंगे हम आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आ गया है, वीडियो को पॉज कीजिए, क्वेश्चन को खुद सॉल्व कीजिए, उसके बाद ही मेरा एक्सप्लेनेशन देखिए। व्हाट इज द तो आपने क्वेश्चन सॉल्व कर लिया होगा, what is the product of all factor of 576। तो 576 के प्रोडक्ट्स का क्या बोल रहा है वो, तो प्रोडक्ट ऑफ ऑल फैक्टर्स, तो उसका गुणन गुणनखंड बोल रहा है, ठीक है। गुणनखंड क्या होता है, जैसे देखो ध्यान से, तो जैसे हमने कोई नंबर लिया, जैसे हमने लिया एक नंबर, जैसे मान लो थर्टी लिया, तो इसके कितने कितने फैक्टर या इसको कितने तरीके से लिखा जा सकता है, इसमें दो वैल्यू का मल्टीप्लाई हो, कैसे आ सकता है भाई, वन इंटू कैसे आएगा थर्टी, ठीक है। फिर सेकंड क्या होगा, सेकंड हो जाएगा टू इंटू फिफ्टीन, ठीक है। थर्ड क्या हो जाएगा, तो थर्ड हो जाएगा थ्री इंटू टेन, ठीक है। फोर्थ क्या हो जाएगा, तो फोर हो जाएगा आपका फाइव इंटू सिक्स, ठीक है, क्या हो जाएगा फाइव इंटू सिक्स। फिर क्या हो जाएगा six into five, six into five हो गया। फिर क्या हो जाएगा सिक्स इंटू फाइव, फिर क्या हो जाएगा आपका टेन इंटू थ्री, फिर कितना हो जाएगा फिफ्टीन इंटू कितना हो जाएगा टू, और फिर कितना हो जाएगा, तो फिर हो जाएगा थर्टी इंटू कितना हो जाएगा वन आ जाएगा, कितना आ जाएगा थर्टी इंटू वन, ठीक है। तो देखना ध्यान से, चीज़ें समझना अच्छे से। ये हो गया इसका प्रोडक्ट कि तीस को हम इस तीस के जो गुणनखंड है, फैक्टर्स का जो मल्टीपल है, कितने फैक्टर्स में हम उसको लिख सकते हैं।
तो तीस को देखा हमने, टोटल कितने हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ हो गए हैं, बट ये आठ हुए हैं, आठ हुए हैं, बट इसमें से देखो चार तक तो ठीक था, चार के बाद क्या हुआ, सारा रिपीट हो गया है। चार के बाद क्या हो गया, सारा रिपीट हो गया है। क्या हो गया है, रिपीट। <clears throat> चार के बाद क्या हुआ है, रिपीट हो गया। तो आपको ध्यान रखना है कि जब भी फैक्टर की बात होगी, फैक्टर्स का प्रोडक्ट की बात होगी, तो आपको जो भी इसके फैक्टर होंगे, जो भी क्या होंगे इसके फैक्टर होंगे, है ना, फैक्टर का क्या लेना है आपको, हाफ लेना है। जैसे यहाँ पर टोटल कितने बने थे, आठ, आठ का क्या किया है इसमें, हाफ लिया है, क्या लिया इसका हाफ, ठीक है, वही है ना, कितने वैल्यू से थर्टी बनेगा, है ना। तो जैसे हो गया वन टू थ्री फाइव, ठीक है, उसके बाद क्या हो गया सिक्स, फिर कितना हो जाएगा टेन, उसके बाद कितना है फिफ्टीन, उसके बाद कितना है थर्टी, ठीक है। तो ये कितने फैक्टर है इसके, आठ फैक्टर है, कितने फैक्टर है, आठ, ये दिख रहा है आठ फैक्टर है ना। अब इसको मैं इरेज कर रहा हूँ। तो तीस बनाना है, क्या बनाना है आपको, दो वैल्यू का मल्टीप्लाई करके तीस थर्टी बनाना है, मतलब दो फैक्टर को लेके आपको क्या करना है, मल्टीप्लाई करके आपको प्रोडक्ट लेके आपको थर्टी बनाना है। तो किस किस से थर्टी बनेगा, तो वन का मल्टीप्लाई थर्टी में करेंगे तब बनेगा, फिफ्टीन का मल्टीप्लाई टू में करेंगे तब बनेगा, थ्री का मल्टीप्लाई टेन में करेंगे तब बनेगा, फाइव का मल्टीप्लाई सिक्स में करेंगे तब बनेगा, है ना। तो इसमें पेयर बनते हैं और पेयर में आधे आधे कितने बनेंगे, आधे, जितने फैक्टर होंगे उसका क्या लेना है आपको, हाफ लेना है। कितने फैक्टर इसके, आठ, आठ का हाफ लेंगे तो चार चार हाफ लेंगे, चार चार से क्या बनेगा आपका, थर्टी बनेगा। कितना बनेगा, थर्टी मल्टीपल, ठीक है। तो इसको शॉर्ट में कैसे करना है, तो प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर बोला जाएगा, क्या बोलेगा, प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर। तो इसका प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर, तो इसका प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर क्या होगा भाई, तीस कितनी बार बन रहा है, चार बार, क्योंकि आठ वो है आपके फैक्टर, आठ आठ वो है, ठीक है, आठ प्रोडक्ट आठ फैक्टर है, बट प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर कितने बनेंगे इसके, चार बनेंगे, कितने बनेंगे, चार, है ना। तीन बार ती, चार बार हम तीस बना पा रहे हैं, thirty into one, fifty two, fifteen into two, three into ten और फाइव इंटू सिक्स। तो कितने पेयर बन रहे हैं, चार पेयर बन रहे हैं, कितने बन रहे हैं, चार। तो चार तीस को हम कितनी बार बना पा रहे हैं, चार बार बना पा रहे हैं, इसका मतलब ये है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है। तो जब भी ऐसा करना होगा तो आपको क्या करना है, आपको लेना है नंबर, नंबर क्या होगा, नंबर वही हो जाएगा जिसका हम निकाल रहे हैं। फिर नंबर ऑफ फैक्टर, जितने भी टोटल नंबर ऑफ फैक्टर होंगे वो, और उसको किससे डिवाइड करना है, टू से। टोटल नंबर ऑफ फैक्टर कितने थे, आठ, नंबर ले लिया, टोटल नंबर ऑफ फैक्टर कितने थे, आठ, दो से डिवाइड कर दिया, तो प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर कितने हो जाएंगे, थ्री पे, थर्टी पे कितने की पावर हो जाएगी, फोर की पावर हो जाएगी, कितनी हो जाएगी, फोर की पावर हो जाएगी, ठीक है। एक और एग्जांपल लेके बता देता हूँ। जैसे हमने लिया सिक्सटी, सिक्सटी के टोटल नंबर ऑफ फैक्टर कितने होंगे, ये वन से भी डिवाइड होता है, टू से भी डिवाइड होता है, फोर से भी होता है, एट से भी होता है और सिक्सटीन से भी होता है, ठीक है। तो आपको वही नंबर लेना है, नंबर ले लिया, टोटल नंबर ऑफ फैक्टर कितने हो गए, एक दो तीन चार पाँच, तो पाँच हो गया, कितना हो गया है, पाँच।
फाइव बाई टू करेंगे। कितना करेंगे? फाइव बाई टू। अब सब लोगों के मन में डाउट आएगा ये टू कैसे सॉल्व होगा, तो क्या करेंगे, इस टू को ले चलेंगे अंदर, है ना, टू को ले गए अंदर तो सिक्सटीन पर कितने की पावर हो गई है, वन बाई टू की पावर, और ब्रैकेट के बाहर कितना हो गया फाइव। ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा फोर का स्क्वायर और बाहर कितना हो जाएगा फाइव की पावर, है ना, फोर और फाइव की पावर, ठीक है। तो आगे समझ में सभी को कि प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर कैसे निकालना है, नंबर लेना है, ये लिखा है नंबर और नंबर ऑफ फैक्टर अपॉन क्या करेंगे टू से आपको डिवाइड करना है, ठीक है। चलिए अब चलते हैं आगे। वैसे आपको इस क्वेश्चन का भी निकालना है, ठीक है, फाइव सेवेंटी सिक्स, तो आपको लेना है number, total number of factor upon two, ठीक है। नंबर कितना है, नंबर है फाइव सेवेंटी सिक्स, ठीक है। अब इसके टोटल नंबर ऑफ फैक्टर हम देख लेते हैं, टोटल नंबर ऑफ फैक्टर कैसे होंगे। टोटल ऑफ नंबर फैक्टर ये क्या होता है, चौबीस का मल्टीपल होता है, चौबीस इंटू चौबीस, तो इसमें क्या होता है आठ इंटू तीन और आठ इंटू तीन, ठीक है। इसमें आठ के, इसमें दो, दो तीन हो गए, इसमें दो तीन, तो दो पे कितने की पावर हो गई, छः की, तीन और तीन, तीन पे दो की पावर, ठीक है। टोटल नंबर ऑफ फैक्टर क्या करते हैं, पावर में हम प्लस वन कर देते हैं, सिक्स प्लस वन कितना हो जाएगा सेवन इंटू टू की पावर है टू प्लस वन कितना हो गया थ्री, तो टोटल नंबर ऑफ फैक्टर कितने हो गए ट्वेंटी वन, कितने हो गए ट्वेंटी वन। ये हमने बताया था लास्ट क्लास में इसे करना है ना, ट्वेंटी वन की power, total number of factor कितने हो गए ट्वेंटी वन, और इसको किससे डिवाइड करेंगे टू से, ठीक है। इस टू को ले जाएंगे अंदर तो ये कितना हो जाएगा, हो जाएगा फाइव सेवेंटी सिक्स पर कितने की वन बाई टू की पावर, और इस पर कितने की पावर हो जाएगी ट्वेंटी वन की, ठीक है। ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा ट्वेंटी फोर पे ट्वेंटी वन की पावर, कितना हो जाएगा ट्वेंटी वन की पावर। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो कितना हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। क्या हो जाएगा भाई, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा, ठीक है, क्लियर है। ऑप्शन नंबर ए क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा, ठीक, क्लियर। तो आई होप सभी को कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। मैंने एक बार डिस्कस भी कर लेना है, और मैंने बताया था कि आपको आ, सारी प्रीवियस क्लासेस देखकर इस क्लासेस को देखना है ना। अगर जिसने सारी प्रीवियस क्लासेस देखी नहीं है तो उसको थोड़ा सा दिक्कत हो सकती है। हालांकि मैंने इस तरीके से एक्सप्लेन किया है कि आपको सारी चीज़ समझ में आ जाए, बट जो नंबर ऑफ फैक्टर निकालने का तरीका होता है हमने लास्ट क्लास में अच्छे से उसको डिटेल में डिस्कस किया है, तो उसमें आप देख सकते हैं, ठीक। चलिए आगे चलते हैं आप। चलिए वीडियो को पॉज कीजिए, क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए, उसके बाद ही मेरा एक्सप्लेनेशन देखिए। तो अब तक आपने क्वेश्चन सॉल्व कर लिया होगा। चलिए इस क्वेश्चन को हम देख लेते हैं। If the product of factor which are at position at 19 and 35th from the starting result in the number of n itself.
क्या बोल रहा है कि जो प्रोडक्ट है फैक्टर का, है ना, एक द प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर, तो ये फर्स्ट हो गया, ठीक है, फिर ये सेकंड हो गया, फिर ये थर्ड हो गया, ठीक है, ऐसे जा रहा है, बीच में क्या आएगा नाइनटीन्थ, और फिर इधर कितना आ जाएगा, इधर जाएगा, इसको यहाँ नीचे लिख लेते हैं ना, फर्स्ट हो गया, फिर क्या हो गया सेकंड हो गया, फिर क्या हो गया थर्ड हो गया, फिर ऐसे जा रहा है, बीच में क्या आ रहा है नाइनटीन्थ आ रहा है, और फिर बीच में क्या आ रहा है थर्टी फिफ्थ आ रहा है, और इसमें कितने नंबर है टोटल एन नंबर है, कितने नंबर है एन नंबर है, एन प्रोडक्ट है, ठीक है। If the product of factor which are position at 19 and 35th from resulting in the number of, uh, n number itself, है ना, तो इधर से जितना 19 पे है उधर से 35 भी क्या है उतने ही पोजीशन पे है, कितनी पोजीशन पे है 19वीं पोजीशन पे है, ठीक है। Then how many factor of N are there, तो उसमें कितने फैक्टर ये टोटल आपको बताना है कि इसमें टोटल एन फैक्टर कितने हैं, ठीक है। लास्ट फैक्टर होगा ये, ये हो जाएगा कितना फैक्टर, लास्ट फैक्टर कितने हो जाएगा लास्ट फैक्टर। तो ये बोल रहा है कि जो यहाँ से ये 19वें पोजीशन पे है यही थर्टी फिफ्थ क्या है, यही इधर से राइट से है, राइट से कौन सी पोजीशन पे, 19वीं पोजीशन पे है, कौन सी पोजीशन पे, 19वीं पोजीशन है। पूछ रहा है इसमें टोटल नंबर ऑफ फैक्टर कितने हैं, तो क्या करेंगे भाई, देखो इसके बीच में कितने फैक्टर है हमको नहीं मालूम, यहाँ से स्टार्ट हुआ ये भी नहीं मालूम, मगर इतना पता है कि ये थर्टी फिफ्थ जो है यहाँ से राइट से कितना है नाइनटीन्थ है, और लेफ्ट से कितना हो जाएगा, लेफ्ट से थर्टी फिफ्थ हो जाएगा, कितना हो जाएगा थर्टी फिफ्थ, ठीक, थर्टी फिफ्थ हो जाएगा, तो इनके बराबर है थर्टी फिफ्थ हो जाएगा। तो थर्टी फिफ्थ हो जाएगा तो क्या करेंगे हम, इसको यहाँ से पोजीशन निकालो और यहाँ से पोजीशन निकालो, ये राइट से कितना हो जाएगा थर्टी फिफ्थ और लेफ्ट से कितना हो जाएगा नाइनटीन, और करेंगे माइनस वन, है ना। ये हमने कहा, ये आपका REASONING में आता है टॉपिक, जिसमें ऑर्डर रैंकिंग बोलते हैं कि लेफ्ट से पोजीशन प्लस राइट से पोजीशन माइनस वन करते हैं। क्या करते हैं, लेफ्ट से पोजीशन प्लस राइट से पोजीशन माइनस वन। लेफ्ट से पोजीशन जो है यहाँ पे, यहाँ की भी जो पोजीशन है वो कितनी है नाइनटीन, कितनी है, तो लेफ्ट से है थर्टी फिफ्थ, राइट से कितनी है नाइनटीन है, और करेंगे माइनस वन अगर हमें total number of factor last तक निकालना है। कर लीजिए माइनस कितना हो जाएगा एटीन, एट प्लस फाइव कितना हो जाएगा थ्री, और वन फोर कितना हो जाएगा फिफ्टी थ्री। तो इसका जो राइट आंसर होगा कितना होगा, इसमें N, N, N multiple N factor जो है वो कितने हैं फिफ्टी थ्री है, कितने हैं फिफ्टी थ्री फैक्टर है टोटल, ठीक है, फिफ्टी थ्री फैक्टर है इसमें टोटल। ओके क्लियर, चलिए।